अगर प्राइस को किसी कैंडल में सेलर ने कंट्रोल करके नीचे ले जाता है बट क्लोज होने से पहले बायर प्राइस के ऊपर कंट्रोल करके उसके हाई के आसपास क्लोज कर देता है, तो हम जानते हैं कि ये कैंडल बढ़ने का पोजीशन के हिसाब से इसे हैमर या हैंगिंग मैन कैंडल कहा जाता है। ट्रेंड का टॉप में बने तो हैंगिंग मैन और ट्रेंड का बॉटम में बने तो हैमर पैटर्न। और किसी कैंडल में अगर सेलर प्राइस को कंट्रोल करके एक स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल बनाता है तो उसे स्ट्रॉन्ग बेरिश कैंडल कहा जाता है। और ये दो कैंडल को लगभग सभी ट्रेडर्स जानते हैं, लेकिन अगर ये दो कैंडल इस तरह एक साथ बन जाता है तो हम यहाँ सेल साइड के लिए एक अच्छा ट्रेड कर सकते हैं। इसका प्रीवियस वीडियो में इसका ऑपोजिट जो पैटर्न है उसे मैं समझाया था। ये दो कैंडल बनने के बाद आप बाई साइड के लिए एक अच्छा ट्रेड ले सकते हो। ये वीडियो के अंदर इस पैटर्न को इन डेप्थ साइकोलॉजी के साथ मैंने समझाया है और अगर वीडियो को देखना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, देख सकते हो। आज के इस वीडियो में ये दो कैंडल मिलके जो पैटर्न बनता है और कब और कैसे इसे सेल साइड के लिए ट्रेड करना होता है अच्छे रिजल्ट पाने के लिए, उस कंसेप्ट को इन डिटेल्स में मैं आपको समझाऊंगा। ये पैटर्न आप इंट्राडे के लिए 5 मिनट और 15 मिनट टाइम फ्रेम चार्ट में ट्रेड कर सकते हो और swing and short term positional trading के लिए 1 डे टाइम फ्रेम चार्ट में यूज कर सकते हो। तो देखिए, ये दो कैंडल मिलके बहुत सारे अलग-अलग टाइप्स का इस तरह पैटर्न बन सकता है, लेकिन सभी में सेकेंड कैंडल का क्लोज फर्स्ट कैंडल लो के आसपास या उसके नीचे होना चाहिए और सभी के अंदर ट्रेडर्स का जो साइकोलॉजी है वो सेम होना चाहिए। तो क्या है ये दो कैंडल के अंदर ट्रेडर्स का साइकोलॉजी, उसे पहले समझ लेते हैं। फर्स्ट कैंडल ओपन होता है और वहीं से सेलर एग्रेसिवली प्राइस को अपना कंट्रोल में करके नीचे लेके आ जाता है, लेकिन कैंडल क्लोज होने से पहले बायर प्राइस को अपने कंट्रोल में ले लेता है और कैंडल हाई के आसपास क्लोज कर जाता है। तो ये टोटल कैंडल के अंदर अंत तक प्राइस का कंट्रोल बायर के पास आता है, लेकिन कैंडल बनते टाइम हमें दिखाई दे रहा था सेलर प्राइस को एक बार अपने कंट्रोल में कर चुका था। अभी सेकेंड कैंडल ओपन होता है और वहीं से सेलर एग्रेसिव होके प्राइस को नीचे खींचना शुरू करता है और अंत तक प्राइस को अपना कंट्रोल में करके ही एक स्ट्रॉन्ग बेरिश कैंडल बना के क्लोज कर जाता है। मतलब सेलर्स इस कैंडल में बायर्स को चांस दिया ही नहीं प्राइस को अपने कंट्रोल में करने के लिए। तो हमें साफ-साफ दिखाई दे रहा है फर्स्ट कैंडल से ही सेलर प्राइस को कंट्रोल करने का ट्राई करना शुरू कर दिया था और सेकेंड कैंडल में बायर्स का कंट्रोल को एग्रेसिवली रिजेक्ट करके अपने कंट्रोल में कर लिया है। तो यहाँ चांस है कि आगे कुछ कैंडल भी सेलर प्राइस को अपने कंट्रोल में ही रखेगा। तो ऐसा दो कैंडल एक साथ बढ़ने के बाद सेल साइड के लिए ट्रेड करके अच्छा प्रॉफिट कमाया जा सकता है, लेकिन चार्ट के ऊपर किसी भी जगह पे ये दो कैंडल बढ़ने के बाद आप इसको ट्रेड नहीं कर सकते हैं। ये कैंडल पैटर्न बढ़ने के बाद प्राइस एक्शन का और भी कुछ क्राइटेरिया आपको देख के ट्रेडिंग डिसीजन लेना होगा। तो एक एग्जाम्पल लेते और उसके थ्रू हम समझने की कोशिश करते कि कब और कैसे इसे ट्रेड करने पर अच्छा रिजल्ट हमें मिल सकता है।
तो किसी भी चार्ट में तीन तरह का ट्रेंड रहते हैं, अप ट्रेंड, डाउन ट्रेंड और साइडवेज ट्रेंड। और ये तीनों ट्रेंड में ही ये पैटर्न आपको देखने को मिल जाएगा। बट एज ए बिगिनर आपको साइडवेज ट्रेंड में ये पैटर्न ट्रेड नहीं करना है। चार्ट में प्राइस किस ट्रेंड में चल रहा है अगर ये समझने में आपको प्रॉब्लम होता है तो इस वीडियो को आप देख सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो आपको सिर्फ अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड में इसे ट्रेड करना है। अभी दोनों ट्रेंड का एग्जाम्पल से इसे ट्रेड करने का मेथड को समझेंगे। आपके सामने अभी ये एक चार्ट जो स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में जा रहा है, फिर प्राइस थोड़ा थ्रोबैक करता है और उसके बाद ये पैटर्न बनता है। अभी हमें इस पैटर्न का साइकोलॉजी से पता है कि प्राइस इस वक्त स्ट्रॉन्ग सेलर के कंट्रोल में है, लेकिन ट्रेडिंग डिसीजन लेने से पहले आपको रिसेंट कुछ प्राइस एक्शन को स्टडी करना है। जैसे थ्रोबैक करने के बाद इस जगह पे प्राइस थोड़ा टाइम बिताया, मतलब बायर और सेलर्स दोनों ही यहाँ प्राइस को अपने कंट्रोल में करने की कोशिश कर रहा था। अभी उसी एरिया में प्रीवियस प्राइस एक्शन में भी अब देखोगे बायर्स और सेलर्स ने फाइट किया था, मतलब चार्ट के ऊपर ये एक ऐसा एरिया है जहां प्राइस को कंट्रोल करने के लिए बायर्स और सेलर्स दोनों ही स्ट्रगल कर रहा है। अभी उसी एरिया में ये पैटर्न बन जाता है, मतलब उस फाइट एरिया में फिलहाल प्राइस के ऊपर सेलर्स अपने कंट्रोल कर चुका है। अभी हमें प्राइस का स्ट्रक्चर देखना है, तो यहाँ पे आप देखोगे अप ट्रेंड का टॉप में कुछ इस तरह का पैटर्न हमें देखने को मिल रहा है। इसको आप हेड एंड शोल्डर पैटर्न भी कह सकते हो और ये पैटर्न भी हमें प्राइस नीचे जा सकता है इस चीज का इंडिकेशन देता है। रिसेंट कुछ कैंडल को अगर आप स्टडी करोगे तो आपको इस तरह का एक पैटर्न देखने को मिलेगा जो इन्वर्टेड पोल एंड फ्लैग का शेप ले रहा है और फ्लैग के अंदर अभी ये strong seller control price pattern बनाया है। तो इतना प्राइस एक्शन स्टडी करके लग रहा है प्राइस यहाँ से नीचे जाने का चांस ज्यादा है। तो इस जगह पे ये पैटर्न से सेल साइड के लिए जो इंडिकेशन मिल रहा है उसे ट्रेड करने का कंफर्मेशन हमें मिल चुका है। तो यहाँ पे अगर आप शॉर्ट सेल करते हो आपका स्टॉप लॉस होगा इस फाइट एरिया के थोड़ा ऊपर। इसके बाद कुछ सेशन सेलर प्राइस को अपने कंट्रोल में ही रखा था। ये चार्ट में प्राइस बीच बीच में पुल बैक करते हुए इसमें जा रहा है और रिसेंटली ये जगह पे ये पुल बैक किया है। इस पुल बैक के टाइम ये दो कैंडल यहाँ बनता है, मतलब यहाँ बायर्स और सेलर्स का फाइट हुआ और अंत तक प्राइस के ऊपर स्ट्रांगली कंट्रोल अभी सेलर्स का है। और क्योंकि डाउन ट्रेंड के दौरान पुल बैक करते टाइम ये पैटर्न बन रहा है तो चांस ज्यादा है कि प्राइस को यहाँ से सेलर अपने ट्रेंड में ही लेके चला जाएगा। तो यहाँ आपका सेल सिग्नल जनरेट हो जाता है और स्टॉप लॉस रखना है इस फाइट एरिया के ऊपर। इसके बाद आप देखोगे प्राइस को सेलर्स उसी ट्रेंड में कंटिन्यू करके नीचे लेके गया। तो बेसिकली किसी भी कैंडल पैटर्न से आपको अगर ट्रेडिंग सिग्नल मिल रहा है तो उसे आप किसी रूल्स के तहत ट्रेड नहीं कर सकते हो। वो पैटर्न कहाँ बन रहा है, किस सिचुएशन में बन रहा है, उसे आपको analysis करना होगा और ये सिचुएशन हर एक एग्जाम्पल में अलग-अलग होगा। तो आपको प्राइस एक्शन को स्टडी करना आना चाहिए। तो प्राइस एक्शन analysis सीखिए और ज़्यादा से ज़्यादा उसे प्रैक्टिस कीजिए। जितना प्रैक्टिस करोगे उतना आप candlestick pattern, chart pattern को बेहतर समझ पाओगे और जरूरत के टाइम अलग-अलग कैंडल पैटर्न, चार्ट पैटर्न को अपने हिसाब से उसके अंदर का साइकोलॉजी को निकाल पाओगे।
जैसे इस चार्ट को देखिए, ये निफ्टी फिफ्टी का थर्टी फर्स्ट मई का फिफ्टीन मिनट चार्ट है। इसमें ये दो कैंडल ये पैटर्न बना रहा है, लेकिन इसका बीच में ये कैंडल आ चुका है। तो आपको इस सिचुएशन में अगर बीच का कैंडल ये दोनों कैंडल साइज से छोटा है और बीच का कैंडल अगर बुलिश है तो उसको फास्ट कैंडल के साथ कंबाइन कर देना होगा। तो आपके पास अभी ये दो कैंडल आ गया और इसका भी क्या साइकोलॉजी है वो मैंने आपको अभी समझाया है। कैंडल पैटर्न को कंबाइन कैसे किया जाता है, किसी भी कैंडल पैटर्न को रीड कैसे करते हैं, इन डेप्थ अगर आपको समझना है तो आप हमारा इस वीडियो को देख सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। निफ्टी फिफ्टी में उसके बाद अगर आप देखोगे प्राइस नीचे ही गया था, क्योंकि उस दौरान प्राइस एक्शन का सभी क्राइटेरिया फुलफिल हुआ था। मेरा मकसद था ये दो कैंडल का साइकोलॉजी को आपको समझाना और सही तरीके से इसे ट्रेड कैसे किया जाए उसे बताना, जो मैं कर चुका हूँ। अभी आप चार्ट में इस पैटर्न को ढूंढिए और सिचुएशन के हिसाब से प्राइस को रीड करने की कोशिश कीजिए। वीडियो इतना तक देखने के बाद भी अगर आपको लगे इस वीडियो से कुछ सीखने को ना मिला हो तो डिसलाइक करके चला जाना, और अगर कुछ सीखने को मिला हो तो प्लीज वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए कोई कंसेप्ट के साथ।